Hello dear, welcome to Key to Success है। तो दोस्तों आज हम एक बार फिर से एक ज़बरदस्त सी देखिए यहाँ पे SSC CPO 2022 का जो एग्जाम हुआ है हाल ही में एक दो महीना पहले जो हुआ है, ठीक, उसका पूरा का पूरा Synonyms हम डिस्कस करेंगे। और आपको बता दें कि जो बच्चा मेरा लेक्चर 20 प्लस लेक्चर जो Synonyms का वो देखा होगा, cgl का एग्जाम हो या cpo का हो या आगे chsl का होगा या mts का होगा, उस सीरीज से बाहर एक भी Synonyms नहीं आ सकता है, ठीक। पूरा का पूरा प्रीवियस ईयर हम डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप उसको पूरा अगर डबल स्पीड से भी दो चार बार देख के जाते हैं तो आपको एक भी मीनिंग बाहर से नहीं मिलेगा, ये मेरा गारंटी है। और आपको बता देते कि देखिए यहाँ पे जो भी मीनिंग cpo में आया हुआ है और इससे पहले हम जो डाल दिए हैं उसी सीरीज से पूरा का पूरा मीनिंग आया है और उसको आप देख सकते हैं, वेरीफाई कर सकते हैं कि एक भी मीनिंग बाहर से नहीं पूछा गया है, ठीक। और आपको हम बता देंगे। और 100 प्लस वर्ड जो है इसमें हम सीखेंगे कितने देरों में, ओनली सीखेंगे हम यहाँ पे 15 मिनटों में, ठीक। देख सकते हैं कि 50 जो, पचास जो Synonyms हैं वो सभी शिफ्टों को मिला करके cpo में आया था। तो यहाँ पे 100 प्लस मीनिंग हम सीखने का, और वो यहाँ पे क्वेश्चन होगा वन लाइनर, ठीक, ताकि आपको कम समय में ज़्यादा कंटेंट हम रिवाइज करा सके, ठीक। तो हम बिना टाइम वेस्ट के आज क्लास को स्टार्ट करेंगे। तो देखिए ये जो मेरा स्कोर है cgl का अड़तालीस पचास में से, ठीक, इसका हम प्रूफ भी डाल दिए हैं इसी यूट्यूब चैनल पे। यहाँ वहाँ पे आंसर की, मेरा आंसर की जो आया था वहाँ पे रोल नंबर के साथ उसका प्रूफ डाले हुए हैं, ठीक। तो ये आप देख सकते हैं कि ये हम कोई फर्जी वाला नहीं कर रहे हैं, हम इतना स्कोर कर लिए हैं, इसके बाद बोल रहे हैं आपको, ठीक। और जो भी यहाँ पे गाइडेंस मिलेगा वो अरेंज वे में मिलेगा और बहुत ज़्यादा बेनिफिट आप लोगों को इंग्लिश के अंदर मिलने वाला है, ठीक। तो हम यही कहेंगे कि जितना भी Synonyms का आता है, एंटोनिम्स का आता है, इडियम्स फ्रेज होता है, पूरा का पूरा आपको प्रीवियस ईयर से करना है, ठीक। अभी तक जो भी एग्जाम हो गया है सारा प्रीवियस ईयर करके आप अगर चाहेंगे एग्जाम में तो पक्का एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ये मेरा गारंटी है, ठीक। तो बिना टाइम वेस्ट के आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए आज की क्लास का पहला मीनिंग इरुडाइट, इसका मतलब क्या होता है, इसे कहते हैं विद्वान है, स्कॉलरली पर्सन है, ठीक, या कहते हैं सजेशियस पर्सन है। देखिए इसका मतलब होता है कि देखिए हैविंग और शोइंग ग्रेट नॉलेज, बढ़िया नॉलेज हो, ठीक, दैट इज गेन, जो कैसे गेन किया हो फ्रॉम एकेडमिक स्टडी, वो स्टडी एकेडमिक स्टडी करके जो गेन किया होता है उसे हम क्या कहते हैं, विद्वान पर्सन है, स्कॉलरली पर्सन है, या हम सजेशियस भी एक अच्छा मीनिंग होता है सजेशियस, ठीक, ये भी आपको आता ही होगा अगर आप तैयारी करें एसएससी का, ठीक। सजेशियस भी होता है और इरुडाइट तो होता ही है, और यहाँ पे स्कॉलरली भी दिया हुआ है, ठीक। तो यहाँ क्वेश्चन में था इरुडाइट, ठीक, और आपके पास चार ऑप्शन था, इसमें से टिक करना था कि कौन सा ऑप्शन यहाँ इसके लिए बेस्ट होता। तो यहाँ पे स्कॉलरली में आपको टिक करना था, ठीक, ऐसे ही क्वेश्चन आता है। आगे देखते हैं, अगला मैंने है प्रोहिबिट। प्रोहिबिट का मतलब क्या होता है, जो मतलब किसी को रोक लगाना। कैसे रोक लगाना, जिसे कहते हैं बैन करना। जैसे कि ऑफिशियल जो लॉ में क्या हो, लॉ के थ्रू, बाय लॉ के थ्रू, कि यानी कि वो कानूनी क्या अपराध है, तो उस समय में बोलना है किसी को बैन करना, किसी को रोक लगाना, ठीक। यहाँ पे इंग्लिश में लिखा हुआ है स्पष्ट में कि to stop something from being done और यूज्ड स्पेशली बाय लॉ, ठीक। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पष्टता लिखा हुआ। अगला मैंने इम्पेसी। इम्पेसी का मतलब क्या होता है, इसे कहते हैं कि कठिन स्थिति। ये क्या होता है, मीन्स डेडलॉक होता है। What is deadlock? देखिए डेडलॉक का मतलब होता है कि कहीं भी आप दुविधा में फंस गए हैं कि क्या करें नहीं करें, ठीक। A difficult situation in which no progress can be made because the people involve can not agree what to do. कि अगर उस समय में हम क्या करें, एग्जैक्ट हम क्या करें, हमको वही समझ में नहीं आ रहा है कि हम इधर, मान लीजिए आपको कहीं शहर में जाना है, ठीक, और वहाँ पे और वहाँ पे एक ही जगह पे थ्री रास्ता है, तो वहाँ पे आपको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करें, इधर जाए इधर जाए इधर जाए, और वहाँ पे आपको बताने वाला भी कोई नहीं है, तो आपके लिए वहाँ पे कैसा होगा, डेडलॉक परिस्थिति हो जाएगा, ठीक, या एम्फेसी या एम्फेसी कंडीशन हो जाएगा कि मुझे पता ही नहीं हम क्या करें, ठीक, तो उसे ही कहते हैं कठिन स्थिति में होना, ठीक। आगे देखते हैं, अगला है गिल्ट। गिल्ट का मतलब क्या होता है, देखिए ये जो मीनिंग है इसका मतलब होता है रिमोर्स करना, पश्चाताप करना, ठीक, या इसे हम रिपेंट करना भी कहते हैं। तो इसका पूरा का पूरा देखिए जो भी यहाँ पे cpo में पूछा गया है वो पूरा का पूरा मीनिंग हम डिस्कस कर चुके हैं। पिछला मेरा 22 लेक्चर होगा Synonyms का, आप देखेंगे तो यहाँ पे जितना ही मीनिंग आया है एक ही मीनिंग इस उस सीरीज से बाहर नहीं आया है, ठीक। और आपको हम बार बार कहते हैं कि देखिए कहीं भी एसएससी का ये पैटर्न ही रहा है कि वो बार बार प्रीवियस ईयर से ही पूछता है। तो सबसे पहले आप प्रीवियस ईयर पे आप अगर काम कर लेंगे अच्छा से तो आपको एक भी मीनिंग नहीं छूटेगा एसएससी के अंदर, ठीक, ये मेरा गारंटी है। और यहाँ पे देखिए गिल्ट सब मीनिंग हम पढ़ा दिए हैं, पीछे आप देख सकते हैं, आप सब मिलाएंगे तो सब मिल जाएगा, ठीक। आगे देखिए, आगे है लास्ट पेरिल, इसका मतलब खतरा, डेंजर, ये तो कई बार हम बता चुके हैं, ठीक, डेंजर हो गया, बहुत बेसिक वर्ड है, ठीक, तो ये भी पूछा गया था cpo 2022। अगला मीनिंग है रिस्ट्रेन। रिस्ट्रेन का मतलब क्या होता है कि किसी को अवरुद्ध करना, किसी को रोकना, किसी को कंस्ट्रेन करना। और कैसे रोकना, तो हम बोलेंगे फिजिकल फोर्स के थ्रू, क्या ये ताकत दिखा करके किसी को रोकना, उसे हम कहते हैं कंस्ट्रेन कहते हैं या कहते हैं रिस्ट्रेन। तो यहाँ पे जो इस बार cpo में पूछा गया था रिस्ट्रेन पूछा गया था और आपको ऑप्शन में कंस्ट्रेन में टिक करना था, ठीक। तो आप देख सकते हैं ऐसे मीनिंग आता है। अगला है रियून। रियून का मतलब क्या होता है, किसी को बर्बाद कर देना, ठीक, किसी को डिस्पोइल कर देना। और देखिए जितना भी ये मीनिंग है हम पूरा का पूरा जो हम पीछे डिस्कस किए हैं, पिछले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बता दिए थे कि इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा 2022 के अंदर, और पूरा का पूरा हम मीनिंग डिस्कस कर चुके हैं पिछले वीडियो में। 22 मेरा Synonyms का लेक्चर होगा प्रीवियस ईयर का, अगर आप उसको एक बार देख लेंगे तो उससे बाहर एक भी मीनिंग नहीं जाएगा, ये मेरा गारंटी है। और पूरा आपको हम दिखा रहे हैं कि वही मीनिंग आया हुआ है, ठीक। और अगला ये भी मीनिंग हम कई बार डिस्कस किए हैं, ठीक। देखिए क्लोजल का मतलब क्या होता है कि गिगेंटिक होता है, इसको तो हम कई बार दो तीन वीडियो में डाले हैं, ठीक, दो तीन बार इसको डिस्कस कर चुके हैं, ठीक। ये बहुत ही रिपीट होता है। गिगेंटिक का मतलब क्या होता है, बहुत बड़ा होता है, ठीक, क्लोजल है बहुत बड़ा है। और पॉपुलस का मतलब होता है जैसे मान लीजिए कहीं पे ज़्यादा बहुत ज़्यादा पर्सन रहते हैं, घनी आबादी है, इसे क्राउडेड बोलते हैं। क्या है, भीड़ भाड़ वाली जगह को क्या कहते हैं, पॉपुलस कहते हैं। तो जहाँ पे भीड़ भाड़ वाली जगह की बात होगा वहाँ पर उसे हम क्या कहेंगे कि वो पॉपुलस जगह है, ठीक। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पॉपुलस आएगा where a large number of peoples live रहता है, जहाँ बहुत सारा लोग रहता है, उसे हम कहते हैं घनी आबादी हिंदी में। और इसका जो एक Synonyms होगा वो क्राउडेड होगा, ठीक। तो इस तरह से आपको टिक करना है, बहुत बेसिक बेसिक वर्ड है। आगे देखते हैं, देखिए अगला मीनिंग है रिलेक्टेंट। इसका मतलब क्या होता है कि हम कहते हैं कि अनिच्छुक जो होता है, जो किसी भी काम को करने में उसकी इच्छा वहाँ पे नहीं होती है, उसे हम संकोची भी एक तरह से कह सकते हैं, ठीक। इसका जो Synonyms होगा वो हेजिटेंट लिखा हुआ यहाँ पे है, नहीं कहते हैं, इसी हेजिटेशन बना हुआ है, ठीक, ऐसे बनता है। तो hesitating before doing something because you do not want to do it और because you are not sure that it is the right thing to do, यानी कि आप उसमें संकोच करते हैं, थोड़ा हेजिटेट होते हैं, ठीक, उसे कहते हैं कि अनिच्छुक पर्सन है, ठीक। तो ये भी मीनिंग हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक, ये भी हम cgl का जब डिस्कस करा रहे थे प्रीवियस उसमें हम डिस्कस कर दिए हैं, पूरा का पूरा मीनिंग हम डिस्कस किए हुए हैं। अगला ग्ली, ग्ली तो ये भी तो मर्थ कई बार बता दिए आपको कि ग्ली का मतलब खुशी होता है, मर्थ होता है, ठीक। और feeling of happiness usually because something good has happened, जब कुछ अच्छा होता है तो हमें अच्छा फील होना, और something bad has happen to somebody else, तो इस तरह से मर्थ कहते हैं, खुशी कहते हैं, ठीक। आगे देखते हैं। अगला मीनिंग है रेडिएंट। रेडिएंट का मतलब होता है कि, कि जैसे प्रकाशमान होता है कि बहुत ही ग्लोइंग है, बहुत ही प्रकाश कर रहा है, रेडिएंट है, giving a warm bright light है, ठीक, बिल्कुल ये मैच करेगा यहाँ पे ग्लोइंग, ठीक। आगे देखिए प्रोडिगल का मतलब क्या होता है, जो बहुत ही एक्स्ट्रावेगेंट होता है, खर्चीला होता है, तो ये भी होगा जो खर्चीला है, एक्स्ट्रावेगेंट है, ठीक, to willing to spend money और वेस्ट टाइम, एनर्जी और मटेरियल्स, ठीक, यहाँ पे तो हो जाएगा एक्स्ट्रावेगेंट, ठीक, यानी प्रोडिगल मतलब खर्चीला और एक्स्ट्रावेगेंट, ठीक। आगे देखते हैं लेथार्जी। लेथार्जी का मतलब सुस्ती होता है, जो आलसी होता है, ठीक, लेथार्जी का ये सुस्ती, the state of not having any energy और एंथुजियाज्म ऑफ फॉर डूइंग थिंग, कुछ करने के लिए यहाँ पे सुस्ती दिखाना एक तरह से कहते हैं, ठीक। तो यहाँ पे जो इसका Synonyms होगा वो होगा हैबिट्यूड, इसका मतलब क्या होता है कि सुस्ती होता है एक तरह से, ठीक। तो ऐसे ही पूरा मीनिंग हम डिस्कस करेंगे। अगला है डेलिकेट का मतलब नाजुक होता है, जैसे फ्रेगाइल का क्षण भंगुर कहते हैं। अब कोई भी शीशा है, ठीक, तो वो क्या होता है कि फ्रेगाइल होता है, मान लीजिए वो गिर जाएगा कहीं पे तो वो बहुत ही क्षण भंगुर होगा, तो उस तरह से इसमें नाजुक में बोलेंगे कि ईजिली डैमेज, जो बहुत जल्दी क्या होता है डैमेज हो जाता है, टूट जाता है, तो उसे हम डेलिकेट कहते हैं, ठीक है, फ्रेगाइल कहते हैं, ठीक। ये मीनिंग भी कई बार रिपीट होता है एसएससी के अंदर, ठीक, ये भी इसका फेवरेट मीनिंग सब है, बार बार रिपीट होता है। आगे अगला मीनिंग है ऑब्सेक्यूस, इसका मतलब क्या होता है कि जो चापलूस पर्सन होता है, ठीक, इसे हम कहते हैं लो अवाइडिंग, यहाँ पे A V I D I N G होगा, ठीक, तो यहाँ पे टाइपिंग थोड़ा इधर हो गया, A P I D I N G इसमें ऐड कर लीजिएगा, ठीक, लास्ट में जी भी होगा, तो यहाँ पे हम लिख दे हैं, ठीक, लो अबाइडिंग, ठीक। तो यहाँ पे चापालूस और यहाँ पे ऑप्शन में था लो अबाइडिंग, तो इसमें आपको टिक करना था, ठीक। आगे देखिए ऑप्टिमल का मतलब होता है कि जो आ, क्या हो तो एक तरह से द बेस्ट हो, बहुत ही अच्छा हो, ठीक, बेस्ट कह सकते हैं, सर्वोत्कृष्ट कह सकते हैं, द बेस्ट पॉसिबल, जितना बेस्ट संभव हो सकता है, producing the best possible result, अच्छा रिजल्ट देना जितना पॉसिबल, जितना अच्छा रिजल्ट अच्छा हो सकता है उस हिसाब से बेस्ट है, ठीक, सर्वोत्कृष्ट है, ठीक। आगे देखते हैं अबराइज, ये मीनिंग भी कई बार पूछा है किसी, किसी को शॉर्टेस्ट करना, शॉर्टर करना, छोटा करना, ठीक, अबराइज करना, संक्षिप्त करना, ठीक, to make a book play E T C shorter living, घटाना पार्ट, किसी को घटाना या शॉर्टर करना, बिल्कुल ये भी कई बार पूछता है। अगर पेस्टर का मतलब क्या होता है कि किसी को परेशान करना, तंग करना, किसी को अनॉय करना, ठीक, यही मीनिंग इसका फेवरेट है कि to annoy somebody specially by asking them something many times, मतलब एक ही चीज़ को बार बार रिपीट करके उसको परेशान करना, कुछ जिससे वो चिढ़ाता हो उस हिसाब से उसको परेशान करना होता है, उसे हम कहते हैं पेस्टर कहते हैं, ठीक। अगला मीनिंग है मिरागे, इसका मतलब क्या होता है, मिराए का मतलब होता है यहाँ पे कि जो मरीचित हो, इल्यूजन हो। यहाँ पे इंग्लिश में देखिए कि एन इफेक्ट, ऐसा effect cause by hot air, ठीक, in deserts और on roads that makes you thinks you can see something such as water which is not there वहाँ पे, ठीक। तो यहाँ मरीचित होता है, इल्यूजन होता है, यहाँ पे इल्यूजन मैच करेगा, ऐसा इल्यूजन था और मिरागे यहाँ पे दिया हुआ था, तो आपको डायरेक्ट ऑप्शन खोजना था, ऐसे टिक करते। ये भी मीनिंग हम डिस्कस कर चुके हैं पीछे, पूरा का पूरा मीनिंग हम डिस्कस कर चुके हैं। आगे अगला मीनिंग है इम्प्यूट्स। इम्प्यूट्स का मतलब होता है कि किसी पे इल्जाम लगाना, ठीक, इसे कहते हैं कि एट्रीब्यूट करना, ठीक। यहाँ पे देखिए कि to say often unfairly that somebody is responsible for something और हैज़ अ पार्टिकुलर क्वालिटी, ठीक। हम कहेंगे कि किसी पे इल्ज़ाम लगाना, एट्रीब्यूट्स करना, तो ये भी मीनिंग हम डिस्कस कर चुके हैं। अगला देखिए, अगला मीनिंग है प्रोग्रेस। प्रोग्रेस का मतलब होता है कि जो उन्नति में हो, ठीक, विकास करता हो, प्रगति करता हो, डेवलपमेंट करता हो, ठीक। यहाँ पे इंग्लिश मीनिंग देखिए, द प्रोसेस ऑफ इम्प्रूविंग और, और डेवलपिंग और ऑफ गेटिंग नियरेस्ट टू अचीविंग और कंप्लीटिंग समथिंग। कुछ कंप्लीट करना, कुछ या तो उस कंप्लीट के रास्ते पे चलना, ठीक, प्रगति के रास्ते पे चलना, उन्नति के रास्ते पे चलना, उसे हम कहते हैं डेवलपमेंट कहते हैं या हम प्रोग्रेस कह सकते हैं। अगला मीनिंग मेरे पास है लिथल। लिथल का मतलब जानलेवा होता है, ठीक, घातक जिसे कहते हैं, डेडली है। इसका, इसका एक और मीनिंग जो कि फेवरेट है एफ ए टी एल, ये भी बार बार पूछता है, फेटाल, ठीक, ये भी बहुत बार पूछा है एसएससी के अंदर। तो फेटाल कह दीजिए, लीथल कह लीजिए या डेडली कह लीजिए, ठीक। यहाँ पे इसका मतलब जानलेवा होता है, कॉजिंग और एबल टू कॉज डेथ, ठीक। जो आगे देखिए, कॉन्शियसनेस का मतलब क्या होता है। कॉन्शियसनेस का मतलब होता है कि अवेयरनेस। इसका मतलब ये होता है कि आप किसी भी काम को करें तो वहाँ पर पूरा मेंट अपना माइंड मेंटल पावर्स के थ्रू करें और उसको समझ के करें, उसे हम कहते हैं कि चेतना में आना, होश में आना, अवेयरनेस। तो यहाँ पे ये जो है इसका अवेयरनेस हो जाएगा चेतना, होश, ठीक। यहाँ पे देखिए कि the state of being able to use, मतलब state of being able to use your senses, अपना सेंस यूज करके और मेंटल पावर्स यूज करके समझना कि आखिर का हो क्या रहा है, व्हाट इज हैपनिंग, क्या हो रहा है। अगला मीनिंग एडिक्टेड, इसका मतलब होता है आदी होना, किसी के वशीभूत में होना, किसी की तरह झुक जाना, पूरा इंक्लाइंड होना, ठीक। इसे कहते हैं अनेबल टू स्टॉप यूजिंग और डूइंग समथिंग एज ए हैबिट, मतलब हैबिट जो मेरा हो गया उसको हम नहीं कंट्रोल कर पा रहे हैं, ठीक। स्पेशली समथिंग हार्मफुल, जो मेरे लिए नुकसानदायक हम चाह कर भी उसको नहीं छोड़ रहे हैं। अब देखिए कोई भी जो ड्रिंक ड्रिंकर होता है, ठीक, वो बहुत मतलब क्या करता है, तो ड्रिंक का सेवन करता है, लेकिन वो उसके आदी हो गया, वो चाहता है कि उसको छोड़ दे, हालांकि उसके लिए हार्मफुल है लेकिन उसको छोड़ नहीं पाता है। तो इस सेंस में वो चीज़ क्या है, इंक्लाइंड है। इंक्लाइंड बोलेंगे कि वो वाइन के प्रति इंक्लाइंड हो सकता है, किसी के प्रति भी इंक्लाइंड हो सकता है, एडिक्टेड, ठीक। तो इसका मीनिंग एडिक्टेड और इंक्लाइंड होना, तो एडिक्टेड पूछा गया था और उसको हमको टिक करना था, ऑप्शन में चार ऑप्शन दिया हुआ था वहाँ पे, तो हमको इंक्लाइंड में टिक करना था, ठीक। आगे देखिए अगला अप्ली अगला मीनिंग है एप्लीकेशन। एप्लीकेशन का मतलब होता है कि किसी को आवेदन पत्र, आप तो पता ही है, बहुत बेसिक वर्ड है, a formal of an written request for something such as a job, permission to do, कुछ किसी के लिए भी आवेदन हो सकता है, जॉब के लिए हो, प्रोफेशन के लिए हो, ठीक, और प्लेस एट अ कॉलेज और यूनिवर्सिटी के लिए भी हो सकता है, ठीक। उसमें हम कहते हैं इंप्लीमेंटेशन। इंप्लीमेंटेशन का मतलब क्या होता है, एप्लीकेशन, इंप्लीमेंटेशन और एप्लीकेशन, ठीक, देख सकते हैं आप आगे। तो अगला मीनिंग है होइक्स। होइक्स का मतलब होता है कि किसी को झांसा देना, किसी को ठग लेना, किसी को ट्रिक करना, ठीक। तो ये होइक्स होता है कि an act intended to make somebody believe something that is not true, specially something unpleasant. मतलब किसी को ज, uh, कुछ भी आप मान लीजिए कि कहीं भी अभी जो जैसे होक्स का मतलब क्या होता है कि आप मान लीजिए कहीं भी अभी जो आपके मोबाइल फ़ोन पे कॉल आ सकता है कि आपको इतना रुपये का लोन मिलेगा, ठीक, उसे आपको पूरा पेन ड्राइव का <clears throat> डिटेल मांगेगा, आधार कार्ड दीजिएगा, उसके प्रति आपका बैंक में जितना ही बैलेंस होगा वो कट कर लिया जाता है। तो उसे कहते हैं कि वो उसको झांसा दे दिया कि आपको पचास लाख रुपया मिलेगा और उस हिसाब से किसी को ट्रिक करना, किसी को होइक्स करना, ठीक। तो इस वहाँ पे हम होइक्स का यूज कर सकते हैं, ट्रिक का यूज कर सकते हैं। आगे देखिए अगला है पिक्यूलर। पिक्यूलर का मतलब क्या होता है कि जो अजीब गरीब, ये इसका मीनिंग होता है कि जो अजीबो गरीब टाइप का होता है, जैसे बोलेंगे जो अनयूजुअल है, मतलब उसका कोई यूज नहीं है, ठीक, देखने में अजीब लग रहा है, तो उसे हम कहते हैं कि अजीब तरीका, ठीक, स्ट्रेंज और अनयूजुअल हो, specially in a way that is unpleasant और मेक्स यू वरी, ठीक। तो यहाँ पे ये अनयूजुअल हो जाएगा, पिक्यूलर हो जाएगा, ठीक। ये भी कई बार पूछा हुआ एसएससी के अंदर, तो यहाँ पे अनयूजुअल करिएगा। अगला मीनिंग है कंट्रेरी। कंट्रेरी का मतलब होता है कि जो उल्टा हो, विपरीत हो, पूरा का पूरा अपोजिट हो, ठीक। तो ये भी मीनिंग कई बार पूछा हुआ है। तो कंट्रेरी का मतलब क्या होता है, जो अपोजिट हो, क्या हो, अपोजिट हो, कंट्रेरी कहेंगे, अपोजिट कहेंगे, ठीक। यहाँ पे इसका इंग्लिश में देखेंगे तो क्या है, different from something against something, ठीक, विपरीत होना, उल्टा होना, ठीक, अपोजिट। आगे देखिए अगला मीनिंग है पोर्ट्रे। पोर्ट्रे का मतलब होता है कि डिपिक्ट। अब ये देखिए यहाँ पे क्या है, डिपिक्ट। डिपिक्ट का मतलब क्या होता है कि तस्वीर बनाकर प्रस्तुत करना, किसी की तस्वीर बना देते हैं आप, टू शो, दिखाना, somebody something in a picture, एक पिक्चर में किसी को दिखाना, टू डिस्क्राइब समबडी, ठीक, something in a place of writing, ठीक, किसी को मतलब तस्वीर बनाकर प्रस्तुत करना, कैसे डिपिक्ट का, डिपिक्ट, डिपिक्ट का क्या हो जाएगा, पोर्ट्रे, पोर्ट्रे, और यहाँ पे डिपिक्ट हो जाएगा। यहाँ पे कंट्रे, कंट्रेरी का मतलब क्या हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा। यहाँ पे दोनों मीनिंग थोड़ा सेम लग रहा है, तो इसको आपको समझना है। अगला मीनिंग है पेंचेंट। पेंचेंट का मतलब क्या होता है कि स्पेशल लाइकिंग फॉर समथिंग, किसी चीज़ को विशेष तरह बहुत पसंद करना, ठीक, विशेष रुचि जिसमें हो, इसे हम लाइकिंग भी कह सकते हैं, ठीक, जो बिल्कुल यहाँ पे लाइकिंग मैच करेगा पेंचेंट। अगला है कोजेंट। कोजेंट का मतलब होता है कि रेशनल जो हो, जो मतलब बोलेंगे प्रभावशाली हो, या इसे इंग्लिश मीनिंग से समझते हैं जो ठोस हो, ठीक, strongly and clearly express in a way that influence what people believe, ठीक, इसे ठोस प्रभावशाली कहते हैं, ठीक। अगला देखिए, अगला है बोनहोमी। बोनहोमी का मतलब होता है कि जो बहुत ही ज़्यादा खाता हो, पेटू हो, ठीक, इपिक्यूर हो, ठीक, इसे गवर्नमेंट भी कहते हैं। तो और high quality and often expensive connected with food और ड्रिंक ऑफ दिस टाइप, जो पेटू हो एक तरह से एपिक्यूर हो, ये भी कई बार एसएससी में पूछा गया एपिक्यूर, ठीक, एपिक्यूर का मतलब क्या होता है, गवर्नमेंट हो, ठीक, तो यहाँ पे एपिक्यूर मैच कर जाएगा। आगे देखिए स्टम्पेड। अगला मीनिंग है स्टाम्प। स्टाम्प का मतलब क्या होता है कि मुहर, ठप्पा, बिल्कुल जो प्रिंटेड, प्रिंटेड में I am उसका मतलब अपोजिट, इम्प्रिंटेड जो हो, मुहर हो, ठप्पा हो, तो बिल्कुल मैच करेगा। इम्प्रेस अ पैटर्न और make on a surface object और डॉक्यूमेंट यूजिंग एन इंग्रेव्ड और, uh, और क्या है ये इंक्ड ब्लॉक और डाई, ठीक, बिल्कुल ये मैच करेगा इम्प्रिंटेड, ठीक, इसे कहते हैं स्टाम्प्ड। आगे है कॉर्नुकोपिया। कॉर्नुकोपिया का मतलब होता है कि सींग जैसी आकृति जो होता है ट्रीजर ट्रॉप, उसे क्या कहते हैं, ट्रीजर ट्रॉप, सींग जैसी आकृति, ऐसे an object like an animal's horn in shape shown in art as full of fruit and flowers. अब यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए, मतलब एनिमल्स का जो हॉर्न होता है, मतलब सींग की जैसी आकृति होती है, ठीक, उसे हम क्या कहते हैं, ट्रीजर ट्रॉप कहते हैं। तो यहाँ पे ये मीनिंग जो है बिल्कुल ये नया मीनिंग है कॉर्नुकोपिया, ठीक, तो इसको आप याद कर लेंगे, ये हम डिस्कस नहीं कराएं, ठीक। एक मीनिंग यहाँ से मिल गया हमको कि क्या है कॉर्नुकोपिया, तो इसका हो जाएगा ट्रीजर ट्रॉप। आगे देखते हैं, अगला है ऑब्लिटरेट का मतलब क्या होता है कि किसी को मतलब एबॉलिश कर देना, मिटा देना, कई बार डिस्कस कर चुके हैं। ऑब्लिटरेट कर देना, to remove, to remove all sins of something, यानी कि signs of something either by destroying और कवरिंग इट कंप्लीटली, मतलब पूरा का पूरा जितना भी मतलब डॉक्यूमेंट था उसकी अबॉलिश मिटा देना उसको, ठीक, कुछ भी नहीं छोड़ना, जितना भी साइन था सबको मिटा देना, एबॉलिश कर देना, ऑब्लिटरेट कर देना, ठीक। आगे देखिए, देखिए अगला मीनिंग है चॉइस। चॉइस का मतलब क्या होता है कि जो अव्यवस्था हो, बिल्कुल मतलब व्यवस्था में नहीं हो, उसे कहते हैं डिजायरेरी, ठीक, उसे कहते हैं डिजारे। डिजारे का मतलब होता है कि a complete lack of order, जो ऑर्डर में बिल्कुल नहीं हो, अव्यवस्था में हो, ठीक। आगे देखिए पार्टीशन पता ही है कि पार्टीशन जो किसी के पक्ष में कट्टर समर्थक बोल रहा है कि जो किसी को मतलब पार्टीशन कर रहा है तो बिल्कुल समर्थक कर रहा है, एकदम पार्टीशन है, ठीक। अगर यहाँ पे अगर हम बात करेंगे इसको Synonyms की तो एक बेस्ड होता है, ठीक, B A I S C D. इसका इंग्लिश मीनिंग से समझते हैं कि शोइंग टू मच सपोर्ट, किसी को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करना, वो किसी एक पर्सन को ग्रुप ऑफ और या आइडिया में specially without considering it carefully, बिना कुछ का प्रवाह किए उसको इतना मतलब एक तरह से बोलेंगे उसका कट्टर समर्थक है, ठीक। आगे देखिए अगला है, अगला मीनिंग है प्री पोस्टर्स। प्री पोस्टर्स का मतलब होता है कि जो आउटरेजियस हो, बेहुदा हो, एक तरह से बोलेंगे कि कंप्लीटली अनरीजनेबल हो, स्पेशली इन अ वे, ठीक, दैट शॉक्स और एनवॉय यू, मतलब किसी को परेशान, मतलब किसी को एक ऐसा हो जो किसी को परेशान हमेशा करता हो तो उसे हम कहेंगे या नाराज़ करता हो तो वो बेहुदा टाइप का इंसान होगा, उसे कहते हैं आउटरेजियस है या बोलेंगे प्री पोस्टर्स है, ठीक। यहाँ पे तो ये ऑप्शन इसका अगर दिया होगा तो इसमें आपको लगाना है, ठीक। आगे अगला मीनिंग है रिवोक। रिवोक का मतलब रद्द करना होता है, टू ऑफिशियली कैंसिल, किसी को, किसी चीज़ को टू ऑफिशियली कैंसिल करना, something so that it is no longer legally acceptable, ठीक, जो रद्द करना, ठीक, यहाँ पर रिपील हो जाएगा इसका। अगला है मीगर का मतलब होता है तुच्छ होता है, स्कैंटी कई बार डिस्कस कर चुके हैं इस मीनिंग को। स्कैंटी का मतलब क्या होता है, तुच्छ होता है, बहुत स्मॉल इन क्वांटिटी में होता है एंड पुअर इन क्वालिटी में होता है, ठीक, ये भी, ये भी हम डिस्कस कर दिए। प्रमोट, प्रमोट तो पता ही है, प्रचार करना, किसी को बूस्ट करना, प्रमोट करना, बहुत बेसिक हो जाए, ठीक। आगे देखिए एक क्रेडिट, इसका मतलब देखिए एक क्रेडिट का मतलब होता है विश्वास करना, किसी के सर्टिफाई मतलब विश्वास करना, ठीक, जैसे कि to believe that somebody is responsible for doing और सेइंग समथिंग, ठीक, विश्वास करना, सर्टिफाई करना, ठीक, यहाँ पे क्रेडिट करना, ठीक, बिल्कुल मैच करेगा। और कंज्यूर का मतलब क्या होता है, कंज्यूर का कुछ जादू करना, ठीक, अपील करना, अपील का मतलब जादू करना ही होता है। टू डू क्लेवर, ठीक, क्लेवर से करना, ट्रिक से करना, such as making things seem to happen और डिसअपियर एज इफ बाय, यहाँ पे सिर्फ आपको इतना कंज्यूर का मतलब क्या होता है, तो जादू करना होता है, अपील, अब यहाँ पे ध्यान रखेंगे, ठीक। आगे देखिए इंडिग्नेशन का मतलब क्या होता है, इंडिग्नेशन का मतलब होता है कि नाराजगी दिखाना, ठीक, यहाँ पे ऑफेंस करना, नाराजगी होता है। A feeling of anger, anger का वो feeling and surprise caused by something that you thinks in unfair और अनरीजनेबल सोचने में, मतलब कि नाराजगी आप दिखा रहे हैं किसी को, ऑफेंस कर रहे हैं, तो यहाँ पे ऑफेंस बोलेंगे या इंडिग्नेशन बोलेंगे, ठीक। अगला मीनिंग है प्रॉफिट। प्रॉफिट का मतलब क्या होता है, तो प्रॉफिट का मतलब पता ही है आपको, मुनाफा होता है, बेनिफिट होता है, तो बहुत बेसिक वर्ड है, प्रॉफिट हो गया, बेनिफिट हो गया, ठीक। तो ऐसे आपको ईजी ईजी मीनिंग आपको हम डिस्कस कर रहे हैं। और जो आज हम डिस्कस कर रहे हैं पूरा cpo 2022 लेटेस्ट एक दो महीना पहले आया क्वेश्चन है, पूरा का पूरा एकदम लेटेस्ट दिखा रहे हैं आपको, ठीक। आगे देखते हैं। अगला मीनिंग है क्वांट्री। क्वांट्री का मतलब क्या होता है कि जो असमंजस उलझन में हो, ठीक, डायलेमा कहते हैं। यही बोले कि the state of not being able to decide what to do in difficult, अभी भी एक मिनट डिस्कस किए इससे पहले, जो कठिन स्थिति में हो, ठीक, तो उसी का डायलेमा हो जाएगा, क्वांट्री हो जाएगा, ठीक। अगला रिवेलियस का मतलब क्या होता है, रिवेलियस का मतलब होता है कि विद्रोही जो हो, बागी हो, उसे कहते हैं कि रूली, रूली का उल्टा हो जाएगा तो अनरूली हो जाएगा, ठीक। उसमें बता बताए थे आपको कि जहाँ पे अन लगा दीजिए, ए लगा दीजिए, ठीक, ये पूरा का पूरा मीनिंग को अपोजिट कर देता है किसी के पीछे, तो इसीलिए हम कहते हैं कि यहाँ पे देखिए रूली का मतलब क्या था, जो विद्रोही नहीं है और अन लगा गया तो उसका निगेटिव बन गया कि जो विद्रोही है, बागी है, ठीक। तो यहाँ पे देखिए रिवेलियस का मतलब विद्रोही होता है, अनविलिंग और ओबे रूल्स, जो रूल को नहीं फॉलो करता है, generally accepted standards of behaviour, dress etc, कुछ भी ड्रेस हो उसका बिहेवियर से कुछ भी वो रूल नहीं मानता हो, ठीक, तो उसे रिवेलियस कहते हैं, वो अनरूली टाइप का है, विद्रोही बागी है, ठीक। आगे रिप्यूटेशन का मतलब होता है कि प्रतिष्ठा, बहुत ही ये बेसिक वर्ड है, किसी की नहीं कहता किसी का मतलब रिप्यूटेशन पर्सन है, वो रिप्यूटेटेड है, यानी कि वो प्रतिष्ठित होता है, तो वो हो जाएगा एडजेक्टिव, यहाँ पे जो है नाउन हो जाएगा प्रतिष्ठा नाम ख्याति, ठीक, प्रेस्टीज कहते हैं, प्रेस्टीज, इसका मतलब क्या होता है कि प्रतिष्ठा नाम ख्याति। आगे तो दोस्तों इसी के साथ इस क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं। आज की क्लास में हम पूरा का पूरा पचास मीनिंग जो कि SSC CPO में जितना भी शिफ्ट हुआ था पूरा का पूरा मीनिंग हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक। तो यहाँ पे पूरा हम किए हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आगे आने वाले जो भी एग्जाम हो, ठीक, चाहे वो मतलब डिफेंस का भी कोई एग्जाम हो, डीपीएसपी का हो, army clerk का हो, ठीक, और इन द सेम वे एसएससी का chsl आने वाला है, ठीक, उसमें भी इंपॉर्टेंट mts का भी एग्जाम आने वाला है, तो सभी के लिए रामबाण होगा, क्योंकि देखिए ये बहुत ही लेटेस्ट क्वेश्चन है टीसीएस का और न्यू पैटर्न का क्वेश्चन है। हालांकि न्यू पैटर्न क्वेश्चन होता है, पूरा का पूरा प्रीवियस ईयर होता है, ठीक, इसमें एसएससी के अंदर चाहे कोई भी एग्जाम वो प्रीवियस ईयर को ही फोकस करके क्वेश्चन बनाता है, ठीक। तो इसी के साथ हम आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो बिल्कुल इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इस तरह का वीडियो मिलता ही रहे। बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।